IC upon IE की value दिया हुआ है current gain of the common emitter amplifier the current gain for common emitter gain तो current gain beta पोच रहा है current gain common emitter के लिए क्या होता है common emitter के लिए होता है IC upon IB यह पोचा जा रहा है common emitter cut vibration जब पढ़ते हैं तो उसके लिए current gain beta define करते हैं और IC upon IB होता है तो यहां से जो IE emitter current जो होता है वो base current और collector current के sum होता है तो यहां से जो IB आ जाएगी वो आ जाएगी IE minus IC तो इसको अगर मैं यहां में जाके रखूंगा तो जो beta की value आ जाएगी वो आ जाएगी IC और IB की value आ जाएगी IE minus IC यही और IC यहां से निकाल सकते हो तो IC की जो value आ जाएगी 0.96 IE यहां से IC की value 0.96 IE तो कुल मिलागे हैं इसमें जो beta की value रखोगे तो यहां से IC रख दो 0.96 IE और यहां से IE पहले से था प्यारे बच्चो और minus कर दो 0.96 IE हां E रहेगा ना IE IC तो यहां से IE निकाल की खा गया तो 96 over 1 minus 0.96 तो इसको 0.96 और 0.04 कुल मिला के काट लो तो यह 24 आ जाएगा तो इतनी टाइम्स जो current amplify होगी देटी डी option सही है प्यारे बच्चो चलो नेक्स्ट वीडियो पॉज करो और solve करने की कोसिस करो यह देखो प्यारा सा circuit है और इस ट्राइक के कोशिट